दिपिका पाड़कोर ने छोड़ा कंगना रनौत को पीछे दिपिका कंगना से 10 गुना आगे निकली क्या है ये माजरा? क्यों हम आपको ये बता रहे है? वेल, ये हमारी नहीं, बल्कि आमजंता की राय है देश की नमबर वान हीरोईन का चुनाव आमजंता ने कर लिया है और इसमें आपके तमाम फेवरेट आक्ट्रिस से शामिल है कुरोना काल और दिवंगत सशान सिंग राजपूत के निधन से देश का मूड काफी हद तक बदला है ऐसे में करवी इंसाइट्स लिमिटेड ने एक सर्वे किया टीवी चानल आज तक के लिए इस सर्वे में 12,021 लोगों से बात की गई इन में से 67 फीजदी ग्रामेन जबकी 33 फीजदी शहरी थे इन लोगों से पूछा गया कि उनके हिसाब से आज के वक्त में देश की नंबर वन हीरोईन कौन है इसके रिजल्स काफी चौकाने वाले है तो बताते हैं आपको देश की नंबर वन हीरोईन इस समय कौन है 16 फ्रतिशत लोग ऐसे थे जिन्होंने दिपिका पाड़कोन को देश की नंबर वन आक्ट्रिस बताया है जबकि 14 फ्रतिशत ने इंटरनाशनल स्टार प्रियंका चूपडा को नंबर वन आक्ट्रिस बताया 13 प्रतिशत लोगों ने माना है कि कट्रीना कैफ देश की सबसे काम्याब अभिनेत्री है जबकि 10 प्रतिशत ने एश्वर्य राइब बच्चन को नमबर वन आक्ट्रिस चुना इसके अलावा अनुष्का शर्मा को 9 प्रतिशत लोगों ने आलिया भट को 6 प्रतिशत लोगों और कंगनर अनौत को भी 6 प्रतिशत लोगों ने देश की सबसे काम्याब अक्ट्रिस माना है सोनाक्षी सिंहा, करिना कपूर खान और शधा कपूर को 3-3 प्रतिशत लोगों ने नमबर वन आक्ट्रिस माना है जबकि 2 प्रतिशत लोग ऐसे थे जिन्होंने सारा अली खान औ को देश की सबसे काम्याब अभिनेतरी बताया हाला कि 14 अडवानी को इस सर्वे में 0 प्रतिशत वोट मिले विले डाटा काफी शौकिंग है वो इसलिए क्योंकि इस समय कंगना रनौत को लोग बेहत पसंद कर रहे है देश में लॉकडाउन के दौरान सोशल मीडिया पर उनके पोस्ट और वीडियोज को लोगों ने पसंद किया वही सुशान सिंग राजपुत के निधन के बाद कंगना ने निडरता से बॉलिवुड में होती आ रही काली कर्तुतों को स्टार्स के नाम लेकर एक्सपोस किया जिसके बाद बॉलिवुड के प्रती लोगों में नफरत देखने को मिल रही है बड़े स्टार्स या स्टार किट्स की सिल्मों को बॉयकॉट करने की मुहीम चलाई जा रही है जहां कई स्टार्स की फैन फॉलिवूइंग घटती जा रही है वही कंगना रनौत की फैन फॉलिवूइंग बढ़ती ही जा रही है ऐसे में आज तक के कर्वी इंसाइट्स लिमिटेड द्वारा किये गए सर्वे रिजल्स क्या आपको शौकिंग नहीं लगे दिपिका को 16% और कंगना को 6% बिलीवेबल और अन्बिलीवेबल पोस्ट करिए अपने कमेंज